नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं HAWALDAR BAHADUR की एक और मज़ेदार comics, HAWALDAR BAHADUR और NAWAB KA GHODA PART 2। Bahadur Singh सोचने लगे, यहाँ तो सब ससुरे बावले हैं। राशिद खान ने कहा, आप कहें तो इसकी खाल खींचकर भूसा भरवा दूं सरकार। नवाब साहब बोले, अरे नहीं, हमने इसे माफ़ कर दिया है और वैसे भी कमिश्नर साहब ने इसे हमारे सुल्तान पाशा की हिफाजत के लिए भेजा है। बहादुर सिंह बोले, यह सुल्तान पाशा आपके सुपुत्र यानी साहबजादे हैं क्या सरकार? नवाब साहब ने कहा, लाहौल विलाकुवत, कहाँ है मेरी बंदूक? बहादुर सिंह बोले कि क्या हो गया हुजूर? नवाब साहब बोले, गोली मार दूंगा। राशिद खान ने कहा, माफ़ी मांगो जल्दी, नवाब साहब को गुस्सा आ गया है। बहादुर सिंह ने कहा, मगर क्यों, मैंने क्या इनकी मुर्गी के अंडे पर पाँव रख दिया है? राशिद खान ने कहा, अरे बेवकूफ़, सुल्तान पाशा नवाब साहब के घोड़े का नाम है। बहादुर सिंह ने कहा, घोड़े का नाम? तो क्या कमिश्नर साहब ने मुझे यहाँ एक टट्टू की सुरक्षा के लिए भेजा है? नवाब साहब गुस्से में बोले, टट्टू, गोली मार दूंगा। बहादुर सिंह ने कहा, यह बावलापन छोड़िए नवाब साहब, मैं पुलिस का आदमी हूँ, मुझे गोली मारेंगे तो आपको फांसी पर लटका दिया जाएगा। नवाब साहब ने गुस्से से कहा, सेक्रेटरी, इस बेहुदा आदमी को बाहर निकाल दो, हम इसकी शक्ल भी नहीं देखना चाहते। सेक्रेटरी ने कहा, मगर सरकार, आपने इसे निकाल दिया तो कमिश्नर साहब नाराज हो जाएंगे। नवाब साहब बोले, ठीक है, मगर इसे समझा दो, आइंदा सुल्तान पाशा को टट्टू ना कहे। सेक्रेटरी ने कहा, सुन लिया भाई, अब सुल्तान पाशा को टट्टू ना कहना, वह अरबी नस्ल का एक शानदार घोड़ा है। चार दिन बाद वह एक बहुत बड़ी रेस में दौड़ने वाला है, जिसमें उस पर लाखों रुपए के दाव लगेंगे। नवाब साहब के कुछ दुश्मन सुल्तान पाशा का अपहरण करना चाहते हैं ताकि वह रेस में ना भाग ले सके और दुश्मनों का घोड़ा जीत जाए। बहादुर सिंह ने कहा, ओह, अब आई बात समझ में, यह मामला अपहरण का है, लेकिन मेरे होते कोई आपके टट्टू को छू भी नहीं सकता। नवाब साहब ने गुस्से से कहा, फिर टट्टू कहा? बहादुर सिंह बोले, ही ही ही, फिर गलती हो गई। नवाब साहब बोले, सेक्रेटरी, ले जाओ इसे और अस्तबल दिखा दो। अस्तबल हवेली के पीछे भाग में बना हुआ था। सेक्रेटरी ने कहा, वह रहा अस्तबल, सुल्तान पाशा यहीं रहते हैं। बहादुर सिंह बोले, क्या अस्तबल को हमेशा बंद रखा जाता है? सेक्रेटरी ने कहा, हाँ, और सुल्तान पाशा की हिफाजत के लिए एक गार्ड हमेशा उनके साथ अस्तबल में रहता है। बहादुर सिंह ने कहा, ओह, तो यह है टट्टू। तभी गार्ड बहादुर सिंह पर झपटा और उसने एक जोरदार लात बहादुर सिंह पर जड़ दी। घोड़े ने भी एक दुरद्दी बहादुर सिंह को मार दी। बहादुर सिंह बोले, हाय, मर गया। गार्ड ने बहादुर सिंह को पकड़ लिया और बोला, जल्दी बता, कौन है तू? बहादुर सिंह ने कहा, म म मैं मैं। घबराहट में हवलदार के मुख से शब्द ही नहीं निकल सके। तभी सेक्रेटरी लपक कर निकट आया। सेक्रेटरी ने कहा, अरे छोड़ो इन्हें, यह दुश्मन नहीं है। गार्ड ने कहा, फिर यह अस्तबल में क्यों आए थे सेक्रेटरी साहब? बहादुर सिंह ने कहा, हाय, मार डाला।
सेक्रेटरी बोले, अरे भाई, नवाब साहब ने सुल्तान पाशा की हिफाजत के लिए इन्हें शहर से बुलवाया है। गार्ड ने कहा, ओह, मैं तो समझा था यह पाशा को नुकसान पहुंचाने आए हैं। बहादुर सिंह ने कहा, मगर तू कौन है बे जिसने मुझे नुकसान पहुंचा दिया? सेक्रेटरी ने कहा, इसका नाम जमाल है, यह सुल्तान पाशा का गार्ड है। आप इनके लिए अजनबी हैं ना, इसलिए ठोक दिया आपको, ज़्यादा तो नहीं लगी? बहादुर सिंह बोले, आह, कोई खास नहीं लगी, मगर अब यह गार्ड का बच्चा यहाँ नहीं रहेगा। चार दिन तक हम अकेले ही इस टट्टू की हिफाजत करेंगे। गार्ड ने कहा, सोच लीजिए हुजूर, एक से दो भले होते हैं, दुश्मन बहुत खतरनाक लोग हैं। बहादुर सिंह बोले, ओए, मैं भी बहुत खतरनाक हूँ, सब सालों को पकड़कर हवालात में सड़ा दूंगा। सेक्रेटरी ने जाकर नवाब साहब को सारी बात बताई तो वह बोले, कमिश्नर साहब ने हमसे फ़ोन पर कहा था कि हमें हवलदार की हर बात माननी पड़ेगी, इसलिए वह जो कर रहा है करने दो, लेकिन उस पर दूर रहकर नज़र रखो। सेक्रेटरी ने कहा, ठीक है हुजूर। उधर HAWALDAR BAHADUR ने अस्तबल के दरवाजे के सामने अपना बिस्तर लगवा लिया था। वह सोचने लगे, मेरे यहाँ रहते कोई बदमाश उस टट्टू की दुम का बाल भी नहीं छू सकेगा, एक एक को अंदर कर दूंगा। आधी रात के समय अस्तबल के निकट ही चार दीवारी पर एक छाया ने सिर उभारा। बहादुर सिंह सोचने लगे, आए, यह कौन है? तभी बहादुर सिंह ने सोचा, ओह, एक और भी है, यह ससुरे जरूर पाशा का अपहरण करने आए हैं, देख लूंगा सालों को। अस्तबल के भीतर चलता हूँ, अंदर निपटूंगा सालों से। अस्तबल में आकर वह घास के ढेर के पीछे छुप गए और सोचने लगे, अब आ जाओ सालो। कुछ देर बाद एक बदमाश ने कहा, आ जाओ, मैदान साफ है। दोनों भीतर आ गए। बदमाश बोला, मैं चार दीवारी का पिछला दरवाज़ा खोल आया हूँ, घोड़े को लेकर उसी दरवाजे से निकल जाएंगे। दूसरे ने कहा, ठीक है, मैं घोड़ा खोल लेता हूँ। तभी बहादुर सिंह बोले, अबे ओए, घोड़े को हाथ मत लगाइयो। बदमाश ने कहा, कौन कौन हो तुम? बहादुर सिंह ने कहा, ही ही ही, बहादुर नाम है मेरा, HAWALDAR BAHADUR। बदमाश बोला, ही ही ही, उस्ताद, यह चिड़ीमार तो प्रेम चोपड़ा के स्टाइल में डायलॉग बोल रहा है, कहो तो काट डालूं साले को। दूसरे ने कहा, काट डाल, आज हम यह घोड़ा लेकर ही जाएंगे। बहादुर सिंह बोले, काटने तो मैं आ रहा हूँ सालो, या ही हू। बदमाश ने कहा, अरे बाप रे, हवलदार इस समय ब्रूसली के भी उस्ताद लग रहे थे। दोनों बदमाशों की उन्होंने जमकर पिटाई लगाई। बदमाश बोला, आह, यह तो बहुत भयानक आदमी है, भागो। बहादुर सिंह ने कहा, अबे काटेगा नहीं क्या? दूसरा भी दरवाजे की ओर लपका, मगर हवलदार ने उसे दबोच लिया और बोले, जाता कहाँ है बे, घोड़ा नहीं ले जाएगा क्या? उसी समय सेक्रेटरी राशिद खान टहलता हुआ अस्तबल की ओर आ निकला। सेक्रेटरी ने कहा, आए, इसे क्या हुआ? बहादुर सिंह बोले, नहीं छोड़ूंगा, हवालात में बंद करके सड़ा दूंगा साले। और उन्होंने यह कहकर सेक्रेटरी को एक लात मार दी। सेक्रेटरी ने कहा, ए भाई, अबे यह क्या बदतमीजी है? बहादुर सिंह बोले, आए, यह कौन चीखा?
ओह, सेक्रेटरी साहब, आप? वह बदमाश कहाँ गया? सेक्रेटरी ने कहा, कौन बदमाश? यहाँ तो कोई नहीं था। तुम अपने तकिए से कुश्ती लड़ रहे थे और मेरे एक दुलत्ती झाड़ दी। बहादुर सिंह ने कहा, माफ़ करना सेक्रेटरी जी, मैं शायद सपना देख रहा था। सेक्रेटरी ने कहा, सपना? यानी तुम सो रहे थे और अगर कोई सुल्तान पाशा को ले जाता तो? बहादुर सिंह ने कहा, बावली बातें ना करो सेक्रेटरी जी, सुल्तान पाशा कोई चूहे का बच्चा है जो कोई जेब में रखकर ले जाएगा? सेक्रेटरी ने कहा, ले जा नहीं सकता मगर नुकसान तो पहुंचा सकता है, उसके खाने में जहर मिला सकता है या फिर उसे गोली मार सकता है। तुम अपनी ड्यूटी ठीक से अंजाम नहीं दे रहे हो, मैं नवाब साहब से शिकायत करूंगा। सुबह सेक्रेटरी ने नवाब साहब से शिकायत की। सेक्रेटरी बोले, हुजूर, वह हवलदार तो रात भर सोता है और अजीब अजीब सपने देखता है। नवाब साहब बोले, अच्छी बात है, आज रात हम खुद जाकर चेक करेंगे, अगर वह सोता हुआ मिला तो गोली मार देंगे बदतमीज को। रात को नवाब साहब ने कहा, आज जाकर चेक करूंगा उस हवलदार के बच्चे को। हवेली से बाहर आकर वह दबे कदमों से अस्तबल की ओर चल दिए। उधर हवलदार को यह आशा थी कि सेक्रेटरी आज उन्हें फिर चेक करने आएगा, अतः सेक्रेटरी से मजाक करने के इरादे से उन्होंने चारपाई पर तकिए रखकर ऊपर से चादर ढांप दी थी और खुद चारपाई के नीचे घुसकर लेट गए थे। आधी रात के समय अचानक बाग में किसी के चलने की आहट सुनी। बहादुर सिंह ने कहा, शायद सेक्रेटरी आ रहा है, अब आएगा मजा, ही ही ही। तभी बहादुर सिंह ने सोचा, आए, यह तो सेक्रेटरी नहीं है और चल भी चोरों की तरह रहा है। नवाब साहब ने सोचा, ओह, वह हवलदार का बच्चा सचमुच सो रहा है। उन्होंने बंदूक चादर से बाहर निकाली। बहादुर सिंह सोचने लगे, बंदूक, ओह, यह आदमी शायद सुल्तान पाशा को गोली मारने आया है। खाट के निकट पहुंचकर नवाब साहब ने कहा, ए! चादर के नीचे तकिए देखकर वह हैरान रह गए। तो यह थी अब तक की कहानी। आगे की कहानी जानने के लिए बने रहें मेरे साथ और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।